हलो इवरी वन गुड मॉनिंग नमस्कार 13 अप्रेल 2023 और दे हिंदू न्यूज पेपर एनलिसिस में आपका स्वागत है आज की जितनी भी इंपोर्टेंट न्यूज और एडिटोरियोल होंगे वो इस वीडियो के थूर डिसकस करेंगे अगर आप इस न्यूज पेपर की पेज पे जो इंपोर्टेंट न्यूज है इसमें डिसकस किया गया कि कंजूमर इंफलेशन जो हो छे परसेंट का जो मार्क है उससे कम हो भी है पहली बार पिछले 15 मेनों में तो यह काफी ज़्यादा न्यूज में रहा था पिछले एक देट साल से कंजूमर इंफलेशन य उससे पहले ब्रीट में समझ लेते हैं कि exactly किस तरह का यह एक तरीके से factual information दी गई है रिटेल इंफलेशन ये कंजूमर इंफलेशन का मतलब होता जो directly आम लोगों को impact करता है जैसे खाने पीने की चीज हो सकती है जो direct इक तरीके से indication करती है इसलिए और वे इंफलेशन को March 2023 में 5.66% के आसपास inflation जो देखने को मिल रही है पिछली बार अगर हम बात करें दिसंबर 2021 के बाद इस तरह की पहली टाइम है जब 6% से कम आपको inflation देखने को मिलेगी और अभी भी अगर हम बात करें इंडियन कंजूमर ने average की अगरम बात करें 2022 देश में 6.66% के आसपास average inflation phase करी है RBI का projection सा 6.5% के आसपास हलाकि अभी जो एक अच्छे चीज है कि पिडिक्ट की की 2023 में या इस साल जो है थोड़ा सा moderate रहेगा normal रहेगा और खासका rural area के जो कंजूमर उनके लिए अच्छी news है अभी भी urban area के लिए बहुत improvement नहीं हुआ 6.1 से लेकर 5.89% तक है अच साने पिने की चीज जैसे vegetable थोड़ी सस्ती हुई है लेकिन चैलेंजिंग चीज क्या है कि अभी आप देखेंगे कि fruit के price काफी increase है खासकर बनाना आया दूसरे fruits के यह चैलेंजिंग है तो अलग-अलग sides आपको देखने को मिलेगी inflation के मामले में लेकिन कुछ important चीज है कि 6% क चकर क्या है या 6% मारका क्या मतलब है तो इसके बारे में थोड़ा पढ़ेंगे आर्वी एक्ट में monetary policy framework काया था 2016 के अंदर और 2016 में जब यह framework काया था तब 1934 का जो अर्वी एक्ट है उसके अंदर बदलाव किया गया था इस बदलाव में क्या important चीज़े बताए गई थी कि भई हमें ये ensure करना कि consumer price index जो है वो 4% के आसपास रहे चार परसेंट में अब 2% की दी गईती चूट यह कह सकते है tolerance limit होगी 2% तक अफडावन हो कोई दिक्कत नहीं 2% अफडावन का मतलब है कि 2 भी हो सकती है और 6 भी हो सकती है 2 से लेके 6% तक जो है वो consumer price index रहे कोई खास problem नहीं है लेकिन यहां पर यह एक तरीके से maintain करना बहुत important है और इसके अंदर यह बताया गया कि अगर 3 consecutive quarters तक यानि 3 लगातार quarters तक 3-3 महीने की gap में या अगर लगातार 9 महीने तक देश के अंदर inflation जो है वो बड़ी रहती है या consumer price index 6% से या upper tolerance limit से ज़्यादा होती है तब R RBI को सरकार को जवाब देना होता है और इसके अंदर 3 सवाल पूसे जाते है basically report publish करनी होती है submit करनी होती है जिसके अंदर बता जाता है कि RBI inflation को एक तरीके से achieve करने में क्यों fail रहा second यह बताया जाता है कि किस तरह के remedy election जो बैंक ने propose किये है और एक idea मागा जाता है कि आने वा सवाल होते हैं जिसके बारे में यहां पर impact करेगा इसके अलावा again consumer price index के बारे में बताया गया है कि 2016 इसका base बताया गया लेकिन मैं भी confirm नहीं हूँ अगर आप में से मुझे चेक करना पड़ेगा कि 2016 17 इनोंने base year इसको कर दिया है कि नहीं कर दिया क्योंकि consumer price index जो 2011 12 ही था और अगर हाली में इसको implement कर दिया गया है 2016 17 को तो यह confirm करिए एक question भी आप लोगों के लिए रहेगा कि क्या consumer price index का जो base year पहले 2011 12 था अब उसको 2016 17 जो propose किया गया था कि 2016 17 उसको बना दिया गया है इसके अलावा consumer price index के बारे में जब हम बात करते हैं तो consumer price index basically release कोन करता है यह स कर कि base effect होता है कि base effect बहुत simple सा है माल लेते हैं कि इंडिया की economy जो है वो 2020 के अंदर 100 रुपे थी मैं for example बता रहा हूँ 2021 में 110 रुपे होगी है ना तो हमने 10% ही growth हासिल करी फिर माल लेते हैं कि 2022 में 100 रुपे थी और उसके बाद उसके बाद यह कम होकर 2023 में 90 होगी और उसके तो ऐसा लगेगा कि 90 प्लस 50 110 तो 20% का overall profit हुआ है लेकिन base effect का मतलब होगा कि पिछले साल जो economy थी उसके compare में कितनी growth होती है अगर माल लेते हैं कि हमारी economy में contraction देखने को मिलता है कमी देखने को मिलती जैसे 2021 में हुआ था कि COVID-19 के वज़े से around 7.5% के आसपास contraction देखने को मि जाएगा तो उसमें overall growth भी ज्यादा देखने को मिलेगा लेकिन actual growth जो है different हो सकती तो base effect पिछले year के compare में किस तरीके से economic growth कर रही है यह किस तरीके चीजे बदल ले उसके बारे में एक तरीके से idea देता है यह word जो है यह Trump काफी important क्योंकि 2023 में यह topic काफी ज्यादा news में है और 28 22 में को हो सकता है कि सवाल एक दो आपको देखने को मिल सकता है inflation के मामले में इसके बाद page नंबर 6 है जो editorial part है और editorial part में हम लोग आज भी केवल एकी article पढ़ेंगे हलाकि planning यह थे कि हम लोग एक और article को include करें जिसमें online dispute resolution बस करके जो topic दिया गया है लेकिन एकी article के साथ थोड में brief में इसके बारे में थोड़ा पढ़ेंगे skill over chance करके आने वाले टाइप में हम लोग एक से एक दो तिन जितने भी important हो सबको cover करेंगे अभी एक दो दिन केवल एक या दो जो main article है जो important article है exam perspective से केवल उनके बारे में बात करेंगे यहाँ पर बात की जारी है skill over chance करके जो topic दिया गया है और यह topic basically qnews में तमिलाडू government ने तरीके से बिल प्रपोज किया था जो online gambling को probit करता है और regulate करता online games को जैसे अगर आप dream में लें और fantasy इस तरह के application जुरूर आपने सुना होगा यह advertisement आती रहती है तो यहाँ पर ही बताया गया skill के game की तरह इंडिकेशन किया जा topic discuss करता है रेशन में तमिलाडू के governor R.N. रवी साब ने एक तरीके से 7 अप्रेल को यह जो बिल था उसको अपनी consent consent यह consent कह सकते हैं वो दी permission दी इसके अलावा यह bill बहुत important था क्योंकि तमिलाडू राज्ये के जितने भी political party थी उनमें इसे almost ने इसको sport किया था legislation के अंदर विधान सभा के अंदर और इस बिल को बोला जाएगा तमिलाडू provision of online gambling and regulation of online games act लेकिन यहाँ पर यह बिल जो है इसके पास होने में बहुत सारे ups and downs रहे अगर हम बात करें एक महीने पहले जो assembly को return कर दिया गया था और उसके बाद अगर हम बात करें house ने re-adopt किया फिर से ज and gambling in the state list entry 34 के अंदर यह है देखो parliament में अगर हम बात करें सोरी हमारे constitution के अंदर अगर हम बात करें तो schedules में decide होता है कि यह state list के अंदर है union list के अंदर है या फिर concrete list के अंदर है अगर आपको याद होगा जब farming या agriculture related bill parliament में आये थे तब काफी debate हुए थे कि agriculture तो state list के अंदर आत रखती है तो center government क्या क्या था कि concrete list के अंदर कोई subject था उसके थूरू बिल पास किये थे तो हमेशा यह बताया जाता है जब भी कोई parliament में बिल आता है तो यह बताया जाता है कि हम लोग इस entry के थूरू या इस जो list है इसमें इस यह entry इसके थूरू बिल पास कर रहे हैं इसके इसके लावा यहाँ प्रग्रम बात करें गवर्नर साब ने कई दिनों तक इसको hold किया गवर्नर के बीच में गवर्नर के बीच में कई बार debate देखनों को मिलती है चाहे वो तमिल नाडू हो केरला हो तिलंगाना हो इन state में आपको खास कर देखने को मिलेगी इसके लावा य भी कोई official word नहीं था इसके बाद national eligibility come and test test हो या रिशन में intermediary guidelines and digital media ethics course जो IT rules है उसके मामले में हो राइट तो यह सारे चीज़े देखने को मिलती है आवर रोल सेंटर सोरी गवर्नर और state government के बीच में खास कर गवर्नर्शिप को लेकर काफी debate रहा है रिशन में तमिलाडू रा unit के अंदर जो है वो एक तरीके से बिल को पास करे या उसको रिटन करे और इसके लावा digital world की जब हम बात करते तो एक healthy environment होना चाहिए online games के मामले में एक सवाल आप लोगों के लिए थोड़ा practical सा question है जब हम बात करते हैं जैसे ही अगर हमने पढ़ा होगा कि जैसे parliament में अग द्वारा पास करते तो अप्रूवल करना पड़ता है क्या गवर्नर्शिप में भी ऐसे कि माल लेते हैं राज्य के जो राज्यपाल है उनको बिल भेजा जाता है assembly के द्वारा पास करके और legislation के द्वारा पास किया के बिल वह वापीस भेज देते हैं उसके बाद उनको अग आपके लिएक सवाल है इसके बाद जो पेज नमबर 8 पे text and context का topic है जिसमें एक topic discuss किया गया है parliamentary committees के बारे में parliamentary committee जो है अलग-अलग type की parliamentary committee होते है लेकिन हम इसका अगर आप करक समझेंगे political चीज़ों को छोड़ कर तो यहाँ पर आप देखेंगे कि सबसे पहले example दिया गया है कि जो current parliament है उसमें national legislation के मामले में खास कर 17 लोकसुभा के अंदर केवल 14 ऐसे बिल है जो examination के लिए parliamentary panel को किजे गए है parliamentary committee क्या होती है क्या function करती है क्या इनका role रहे था उसके बारे में पढ़ेंगे PRS का data है कि 25% बिल जो इंटेड्यूस किए गए वो रैफर किए गए थे Parliament को 16 लोकसुभा में और इसके अलावा 15 और 14 लोकसुभा में 71% और 60% यानि पहले क्या होता था जो इससे पहले की लोकसुभा रही है चाहिए वो पंदर भी हो या फिर चोद भी हो वहाँ पर बहुत सारे बिल को parliamentary committees के पास या panel के पास भीजा जाता था reason क्या होता committees के पास भीजने में कि जब भी कोई बिल आए उसके एक better scrutiny हो यहां पर भी आप देखेंगे कि committee किसी भी बिल में किसी भी legislation में specific detail में उसको analysis करती है उसके impact को अबज़र करती है गवर्नेंस को indication करती है और उसके बाद अपनी recommendation देती हाला कि recommendation मानना कोई compulsory नहीं कि एक सज़ाव देती कि आप इसमें बदलाव करें और even अगर हम बात करें government यहां पर भी बतायागा कि कोई binding नहीं है कि सरकार वही मानेगी जो इन्होंने कहा दिया लेकिन यह help करती है लैसलिस्टर को कि एक executive पर oversight हो यानि जो कारियर पाली का होती है उसको उपर एक तरीके से नजर रखी जाए इसके अलावा parliament अगर हम बात करें इसको compulsory referral की तरह इसको indication कर सकती है कि कोई bill जब table किया जाता है फ्लूर पर या कोई parliament में introduce किया जाता है उसके बाद appropriate committee उसको analysis करें ताकि अगर हम बात करें accountability हो जो executive होती है या कारिपाल का उसकी proper accountability होनी चाहिए introduce कर रहे है उसका overall क्या impact जो है आपके उपर या जहां पर जिस भी field में कानुन आ रहा है उसका overall impact हो सकता उसके बारे में यह बहुत जुरूरी है इसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करें page number 10 पर और again तमिल नाडू की जो chief minister है उन्होंने अपना यहाँ पर resolution पास करवाया थ जिसमें बताया थे गया था कि governor को जो bill pass करने के बारे में time limit होने चाहिए अभी भी time limit नहीं है कि जैसे assembly या parliament को bill pass करती है और president या governor को जब sign करने होते हैं तो उसके बीच में समय कितना होना चाहिए यह कोई fix नहीं किया constitution में यह कहीं नहीं और इसको लेकर यह बताया गया कि एक state government के जो governor होंगे sorry state government के governor नहीं governor को जब state government को resolution पास करते है assembly के थूँ या isolation के थूँ उसके बीच में कितना gap होना चाहिए उनकी approval को लेकर तो यह अपने आप में बहुत important है इसके बाद यहाँ program बात करें इसराइल एक country काफी ज़्यादा news में रही है अलग-अलग वज़ community को कहिने के face कर रहा है अभी जो government बन रही है बार-बार elections हो रहे हैं इसके अलावा government stable नहीं है दूसरी गरम बात करें काफी वहाँ पर internal protest भी चल रहे हैं इसके अलावा इनी सब चीज के बीच में इसराइल के जो ministerial है या इसराइल के बहुत सारी minister एक एक करके इंडिया में आ रहे हैं और इसमें में इंडिया इजराइल के बीच में free trade agreement talks के बारे में free trade agreement का मतलब होता है कि दोनों countries के बीच में trade को थ्रहा smooth करना custom and duties को कम करना simplification करना procedure को और बहुत सारे ऐसी product होंगे goods होंगे जिसमें tax यह जो custom लगता वो नय के बराबर कर दिया जागा जिरो भी कर दिया जाता है राइट back to back official interaction कर रहे हैं आने वाले time में maybe वहां के जो प्राइमिस्टर है वो भी इंडिया के अंदर आ सकते हैं upcoming visit के तोर पर और delegation उन अगलग issues को लेकर जैसे यह visit जो है वो fintech पर cyber security, climate tech और automotive sector इन सब एरिया पर काम करता है इसराइल जाना जाता है अपने latest technology को लेकर और इंडिया के लिए इसराइल बहुत important अगर आप technological perspective से बात करें इनके अलावा यह agreement इसले भी important हो जाता है कि हमने successfully agreement किया था UAE के साथ free trade agreement 100 billion dollar के target रखाता है कि हम दोनों country अपना trade रखेंगे तो UAE के साथ हमारा trade boost up हो रहा successfully हमने उसको conclude किया और बहुत सारी countries के साथ हम free trade agreement पर consult कर रहे हैं जिसमें Australia है Canada है इस even UK के बारे में काफी जादा discuss है हलाकि Australia के साथ हम काफी positive हैं UK के साथ कई सारे ups downs रहे हैं Canada के बारे में ब UK और अगर इसराइल के साथ होता डेफिनली ये भी positive science होगा इसके बाद COP India 23 करके exercise हो रही है इंडिया और United States की Air Force के बीच में और इसके अंदरे बताया गया कि ये exercise बड़ी interesting है क्योंकि हमारा जो खुद का light combat aircraft तेजस ये participate कर रहे है राफेल participate करेगा सुखोई जो की Russian made है या Russia से हमने एक तरीके से मंगवाया है ये भी इसके अंदर participate करेगा करेगा बहुत interesting सीज़े है कि Russia और US के जो forces है वो आपको बहुत कम एक साथ देखने को मिलते हैं लेकिन ये important है जपान अजे observer इसमें participate कर रहा है इस exercise का main मकसद क्या है कि aerial refueling पर काम करना कि कैसे हम लोग practice कर स warning system इसके अलावा control system airborne early warning और control aircraft of Indian Air Force तो उन सब के अंदर ये बताया गया कि कैसे हम लोग दोनों जब भी आप देखेंगे जितनी भी exercise होती है चाहे वो military हो चाहे Air Force की हो चाहे नेवल exercise हो मकसद यही होता है कि दोनों के बीच में coordination को boost up करना तो उस हिसाब से exercise जो है वो काफी ज्यादा important है इसके बाद page number 11 is all about politics and mostly politics ही है तो यह बहुत ज्यादा relevant हमारे लिए है नहीं इसके बाद NCRT textbook के अंदर लगातार debate चल रही कि क्या इसमें delete किया गया delete किया गया तो सही किया गया कि नहीं किया गया जैसे मुलाना आजाद के बारे में कुछ reference था उसके बारे में discussion है इसके अलावा जमुन कस्मीर की conditional association को लेकर काफी जादा debate चल रही है तो बहुत सारी चीजों को हटाया गया है तो इस पर काफी दिन तक debate चलेगी और आने वाले time में जब अगर हम बात करें कि ये अगर इसके बारे में detail से हमारे पास NCRT book आएगी तो देखेंगे इसके debate continue रहने वाली है कई दिन तक इसके बाद बात करते हैं world affair में कि पूरी दुनिया में इस टाइम पे चल क्या रहा है दुनिया किस तरीके से आगे बढ़ रही है और किस तरीके से चीजे जो हो इंडिकेशन कर रही है जैसे इरान और साओधी अरे बीच में हमने पढ़ा कि च अगर साओधी अरबिया और इरान के relation strong होते हैं या कह सकते strong की बज़ाए मैं इसको normalization भी अगर हम बात करूँ तब definitely बहुत सारी चीजे बदलने वाली western Asia की context में और कई जगह पर खास कर मैं यमन के लिए बहुत जादा एक तरीके से खुश होँगा क्योंकि यमन इस टाइम पर worst humanitarian crisis face कर रहा है एक तरफ जहां government को back करते है सौधी अरबिया और UAE जैसी country ओमान भी समें account कर लिजिए दूसरी तरफ healthy rebel है जो rebel group है जिसको back करता है इरान तो उन सब के बीच में जो common person है या साधान इंसान है वो कहने के सफर कर रहे हैं तो उनके लिए बहुत important है की चीज example चाइना की जो प्रेजिडेंट उनने पीपल लिबरेशन आर्मी चाइनीज आर्मी को बोला कि अपनी ट्रेनिंग को थोड़ा सा ओर strength करिए combat को strength करिए क्योंकि आने वाले टाइम में अगर sovereignty और maritime interest को सेव करना पड़े तो आप उसके लिए ready रही है और यह बाते बोली गई इसे discussion करने जाते हैं जैसे ताइवान की प्रेजिडेंट इस टाइम पर अभी गई थी कहां पर US के अंदर हलाकि उनकी main विजिट थी कुछ Latin American countries में जहां पर इनके relation है राइट लेकिन उस विजिट के बाद चाइना काफी नराज होता है चाइना की तरफ से कहा गया कि हम एक एक तरीके से चैलीज बार से विए एरक्रैफ्ट उनके आसपास नजर आएगा तो उसको वो डिटेन करने का काम करेंगे इसके लावा North Ireland और एक तरीके से Ireland के बीच में जो डील हुई थी या Friday Agreement काफी ज़्यादा पोपलर है तो उसके बारे में आने वाले टाइम में फिर से न्यूज में रहता है तो वो ज़्यादा relevant नहीं है लाश्ट जो न्यूज है वो है index of industrial production के बारे में और मैंने ये बताया था कि जो डेटा है इस पे बहुत ज़्यादा relevant नहीं है क्योंकि monthly update होता है ये जो डेटा है banking examination या financial examination वहाँ पर ये important हो सकता है monthly data लेकिन इसमें कुछ चीज़ें आपको समझने पड़ेगी कि IIP होता क्या index of industrial production का मतलब होता है कि देश की कुछ major industry है जिनका overall industrial production में लगबग 40% के आसपास role है यानि हमारे यहाँ पर जितना भी industrial production होता है उसमें 40% यही industry जो वो एक तरीके से role play करती है और उसमें 8 industry आती है जिसको बोला जाता है core industry यानि यह परमुक industry जिसको core industry भी बोला जाता है और इसको लेकर एक analysis आता है मंतली basis पर जिसको IIP बोला जाता है और यह analysis करता है कि देश के अंदर industrial data की गरम बात करते हैं तो वो किस तरीके से react करता है ना इसके बाद आप लोगों के लिए एक सवाल भी है जब हम 8 core industry के ब बता है भी सकता है बट मैं चाहता हूं थोड़ा सा आप effort करिए practice करिए index of industrial production में जो 8 core industry आती है वो कौन कौन सी है और इसमें सबसे ज़्यादा और सबसे कम weightage किसका है यह आप नीचे comment करिए thank you all जहिन